कोई इंकार नहीं कर सकता अब महदे एक कहानी है जिस कहानी को हम यहां वाक्या करना चाहेंगे एक मुल्ला नसुरुदीन थे कहानी में मुल्ला नसुरुदीन थे वो एक किलो मीट जो है बजार से खरीद के लाएं और उन्होंने बोला अपनी बेगम को कि इसको अच्छे से पकाईए और बेगम जो है लग गई अच्छे से मसाला दिया अच्छे से सिझाया पकाया स्वादिस्ट मीट बना और जब तक बेगम बना रही थी मुल्ला अपना मूड बनाने पान खाने चले गए उसोचे जब तक बनेगा हम अपना थोड़ा मूड बना करके वापस आते हैं अब मुल्ला नसुरुदीन के इंतजार में बेगम जो है इंतजार करने लगी कि अब आएंगे आएंगे तो बेगम सोची थोड़ा चक के देख लें कि मीट कैसा बना है तो बेगम जो है मसाला से शुरू की चाटना ग्रेवी जिसको कहते हैं और चाटते चाटते जो है पूरा एक किलो मीट जो है वो खा गई तो जब मुल्ला नसुरुदीन वापस आए तो उनको थाली पडोसा गया खाली थाली खाली पडोसा गया और बेगम कहती है जो बिली है इस बिली ने आपका सारा घोश जो है वो खा लिया अब मुला नसरदीन जो है बेचेर हो गया बिली को तुरन पक्रा तराजु में नापा तौला और बिली ठीक निकली एक किलो की तो मुला नसरदीन कहते है बेगम ये बताओ, अगर ये बिल्ली है, तो मीट कहा है, और ये मीट है, तो बिल्ली कहा है, तो मौदे, ये जो अभिभाशन, जो राजपाल कर रहा, ये उससे रिलेट करता है, अगर भाई विकास हुआ, तो बेरोजगारी क्यों है, अगर विकास हुआ, तो नीती आयोग में सबसे फिसड़ी बिहार क्यों है अगर विकास हुआ क्राइम रुका तो डेली अपरहन हत्या लूट बलतकार क्यों हो रहे है मोदे क्यों बेरोजगारी का केद्र बना क्यों किसाम तबाएं क्यों हमारा सन्विधान खत्रे में है क्यों लोगतंतर खत्रे में हैं क्यों अस्पतालों की सुधर्टी नहीं है मोदे सिच्छा का स्तर बच से बत्र हो जारा अगर विकास हुआ तो तो बिहार की जंता सब समझ ली है और जान ली है कि कौन किसको बेवकूफ बनाने का काम कर रहा है मोदे अब हम कहना तो नहीं चाहते लेकिन राजपाल जी को ये कहना चाहिए था या जो पुरे बिहार का मानना है कि इस सरकार में महोदे नीती, नियत, नियम, नेतिकता और नयाय का घोर अभाव है महोदे ये सच्चाई है और मुझे तो बिहार सरकार महोदे मुख बधीर लगते ह बिहार सरकार, लाचार, पड़ेशान, असाहय, हमको बिहार सरकार लगता है, जो ना बोल सकती है, ना देख सकती है, ना सुन सकती है, और ना हाथ पर हिला सकती है, ये सच्चाई है महोदे बिहार की, जो सरकार की है, और अफसर्वादी सरकार कहना कोई गलत नहीं होगा, अ जुगलबंदी है गजब की जुगलबंदी है हम तो सारा रिसर्च करके हैं एक एक एविडेज अपना हम नहीं बोल रहे हैं आप ही लोगों का बोल रहे हैं आपके जुगलबंदी को ले करके बोल रहे हैं महोदे और यह अफसरवादी सरकार है और हम इसको प्रमानित करेंग महदे यह सिर्फ और सिर्फ स्वार्थ के लिए एक जुट है महदे सरकार में और कुछ नहीं केवल स्वार्थ नलन जी उनका ब्यान है बिहार में भाजपा के साथ गड़ बंदन परिस्टिती वश है अब क्या माइनी निकाला जाए भाई परिस्टिती वश है गोपाल मंदल जी कहते हैं कि टरेक्टर से दारू बेशते हैं जद्यू के सांसर शराब माफियाओं से मिला है प्रशाशन जैसवाल जी बीजेपी के प्रदेश धेक्शी बोलते हैं भाजपई म मंत्री वह विधायक ने कहा अफसर नहीं सुनते हैं पैसे से ट्रांसफर हुए मंत्रियों के घर चापे पड़े तो करोडों मिलेगे कहां गे ज्यानु जी ज्यानु जी का और तो और शरावगी जी भी नहीं है गायब है उन्होंने क्या रूप लगाया था मंत्री पे कि ये डॉक्टर आइस, IPS और नय पालिका के लोग रात के दस बजे के बाद पीते हैं शराव और मौदे उप मुख्य मंत्री मुख्य मंत्री का कॉंटरिक्शन देखिए बिहार की उप मुख्य मंत्री बोलती है कि बिहार के लिए विशेश राज का दर्जा माइने नहीं र पिछडा बताया है तो आप हमें विशेश राज का दर्जा दे दीजिए तब कैसे सरकार चल रहा है अदबुध है कलपणा से पड़े हैं और हम तो ये भी सुने मुख्य मंत्री जी ने बोला अगर कोई लोग ऐसा बात बोलता है कि बिहार को विशेश राज का दर्जा नह उपमुख मंत्री क्यों बढा के रखा ये तो आपको बताना पड़ेगा क्या जुगल बंदी है बोस